सुरामेरमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खापदं समादियामि। सुरामेरमज्जपम्मदट्ठानं वेरमणि सिक्खा।
कल रात राजस्थान से एक बहुत बुजुर्ग जो बहुत पुराने अंबेडकरवादी और buddhist व्यक्ति थे, मेरे परिचित हैं, उम्र उनकी काफ़ी है, 80 साल के आसपास, बड़े एक्टिव हैं, वो अपने आप को 80 साल का युवा कहते हैं। उनसे बातचीत हुई तो उन्होंने कहा कि आपका एक वीडियो आया था संस्कृत और हिंदी के बारे में, अभी किसी जो न्याय का कर्मचारी है, न्यायपालिका का कर्मचारी है, उसने कोई स्टेटमेंट दी है जो रिटायर है, वो कहता है कि Ambedkar, डॉक्टर Ambedkar ने संस्कृत को राष्ट्रीय भाषा बनाने के लिए अपनी सहमति दी और ऐसे एक प्रस्ताव पे साइन भी किया, तो आप इस पर एक वीडियो बनाइए। तो मैंने उनसे बहुत सारी बातें की, बहुत सारे सवाल किए। उन्होंने कहा कि नहीं, जो मेरी बातचीत आपसे है आप इसका एक वीडियो बनाइए ज़रूर। दरअसल मैं किसी झगड़े वगड़े में तो पड़ता नहीं, मगर चूंकि मैं पाली के बारे में बताता हूं और मेरा संस्कृत का वीडियो है तो उनकी एक उम्मीद थी। सबसे पहले तो बात यह है कि कोई जो रिटायर्ड न्यायपालिका का कर्मचारी है वो अगर बात करे तो अपने जजमेंट पे करे, भारत की न्याय व्यवस्था पे करे, जो न्यायपालिका है उस पे करे, वकीलों के बारे में करे, जज के बारे में करे, विक्टिम के बारे में करे, आरोपी के बारे में करे, जो जेल में ट्रायल में लोग जाते हैं जिनको सुविधाएं नहीं मिलती उसके बारे में करे, वो उसका फील्ड है। और डॉक्टर Ambedkar के बारे में बात करें तो क्या वो डॉक्टर Ambedkar की जाति का है, क्या वो डॉक्टर Ambedkar के वर्ग का है, या डॉक्टर Ambedkar ने जो अपनी जाति छोड़ के और भारत का जो अपना पुराना धर्म था वो 1956 में जब उसको अडॉप्ट कर लिया और डिक्लेयर कर दिया पूरी दुनिया में, तो उसके बाद उनकी जाति खत्म हो गई, तो क्या वो उस फिलॉसफी को जो डॉक्टर Ambedkar ने भगवान बुद्ध की, जिसको पूरा विश्व मानता है, क्या अडॉप्ट करता है, क्या उस पर चलता है, क्या वो संविधान में अपना यकीन रखता है? मतलब कोई व्यक्ति अगर डॉक्टर Ambedkar के ना समूह का है, ना पुरानी जाति का है, ना नए धर्म का है, ना ही बाबा साहब Ambedkar की तरह कोई स्ट्रगल किया है, ना ही कोई सामाजिक क्षेत्र है, ना ही कोई सामाजिक फील्ड है, अपनी पूरी नौकरी की है, उससे रिटायर्ड है, और फिर डॉक्टर Ambedkar का नाम कोड करे। और भी बहुत सारे नाम हैं जिन्होंने संस्कृत के लिए बहुत ज़्यादा मारामारी की है, बहुत ज़्यादा किया है। डॉक्टर Ambedkar को तो संस्कृत यहाँ किसी ने पढ़ाई भी नहीं, जर्मन में जा जाके पढ़ी थी, और उनको कोई संस्कृत का पंडित भी मानने को तैयार नहीं है। कोई ऐसा उनको अलंकार नहीं मिला है कि महापंडित डॉक्टर बाबा साहब Ambedkar संस्कृत के विदुषी, विदज्ञ या बहुत ज़्यादा ज्ञाता रहे हों। तो वो ऐसे समय में, आज के समय में डॉक्टर Ambedkar का नाम संस्कृत के साथ क्यों कोड करना चाहता है, क्यों जोड़ना चाहता है?
मैंने ये सवाल उनसे किया था कि भाई उद्देश्य क्या है, दरअसल क्या क्या कारण है, क्या नहीं है। बाबा साहब Ambedkar का जो एक सबसे बड़ा फील्ड है पूरे भारत में वो ये है कि वो जो न्याय व्यवस्था होती है उसके सुप्रीम रहें, उसके हेड रहें। जो सबसे बड़ा व्यक्ति कोई अगर न्याय व्यवस्था में होता है तो वो डॉक्टर Ambedkar हैं, क्योंकि एक तो पढ़े बहुत थे, दूसरा उन्होंने सारी न्याय व्यवस्था की रचना की है, यानी कि वो रचयिता हैं, उसके क्रिएटर हैं, उसको बनाने वाले हैं, संविधान को बनाने वाले हैं, जिसके अंदर पूरी न्यायपालिका आती है। यानी कैसे बनना है, कैसे न्याय करना है, कैसे नहीं करना है, उनकी उस किताब को पढ़ोगे तो आप न्याय दे सकते हो, तो कोई न्यायपालिका का कर्मचारी न्याय कर सकता है। तो बाबा साहब तो बहुत ऊपर हैं, तो बाबा साहब को इसमें लेके आना कि संस्कृत में उन्होंने कहा या क्या कहा क्या नहीं कहा, दरअसल बाबा साहब एक पॉलिटिशियन भी हैं, ये बात लोगों को भूलनी नहीं चाहिए, क्योंकि उनके बड़े सारे आयाम हैं। कोई अगर पार्लियामेंट में कमेटी बनती है और उसमें पचास आदमी हैं और वो ये कहें कि भाई संस्कृत को राष्ट्रीय भाषा बनाना चाहिए, पाली को राष्ट्रीय भाषा, पाली तो वैसे राष्ट्रीय भाषा है ही, क्योंकि जो यहाँ बोली जाती है जिसको आप हिंदी कहते हैं वो दरअसल पुरानी पाली, मगधी, कौशली, अशोकी या धम्मलिपि ही है, तो वो तो राष्ट्रीय भाषा है। यानी मैं जो बात कर रहा हूँ वो पाली में ही कर रहा हूँ। पाली अब थोड़ी सी स्मूथ हो गई है, थोड़ा सा रंग बदल लिया उसने, मगर है पाली ही। तो पूरा भारत पाली बोलता है। तो वो संस्कृत के लिए अगर साइन करते हैं कहीं पचास साठ लोगों के साथ में, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उनकी अकेले की सहमति है। कई बार जब आदमी सरकार में होता है, कई बार जब आदमी समूह के साथ होता है, तो वो जानता है कि होना हाना तो कुछ नहीं है, साइन कर देते हैं, क्या जाता है। दरअसल जो संस्कृत है, थोड़ी सी मैंने पढ़ी है सातवीं आठवीं तक, भाई मुझे तो समझ में नहीं आई, पठती पठत पठंती पठसी पठत पठत पठामी पठा पठा, भाई क्या ज़रूरत है एक वचन और दो वचन और बहुवचन के, जबकि पाली यानी हम जो भाषा बोलते हैं वो बड़ी सरल है, एक वचन है या बहुवचन है, द्वितीय वचन तो उसमें है ही नहीं, तो तैंतीस परसेंट तो वैसे ही सरल हो जाती है। दूसरा, संस्कृत के जो शब्द हैं उनमें जो शय है या षटकोण वाला है या आधा रे है या गे है या त्रय है, ये सारे शब्द मिलके, या जिसमें ओ की मात्रा है औरत वाली है, या जिसमें वैर वाली दो मात्राएं हैं, और उसके जो तत्सम वगैरह हैं वो बड़े टिपिकल होते हैं। कितना ही प्रयास कोई कर ले भारत में, पूरा प्रयास कर ले, पूरी ताकत लगा ले, और ये भी अगर कह दे कि संस्कृत में ही सारा काम होगा, संस्कृत ही बोली जाएगी, तो भी संस्कृत लोक भाषा नहीं बन सकती, जैसे उर्दू नहीं बनी। दरअसल उर्दू और संस्कृत एक ही भाषा है, संस्कारित है, यानी उर्दू जो संस्कारित है वो किससे संस्कारित है? वो भारत की पाली से, और जो अरब की लैंग्वेज है या जो पर्शियन लैंग्वेज है उससे, या जिसको कहते हैं फारसी लैंग्वेज, उससे मिलके बनी हुई है, उसको भारत में ही बनी है, उसको उर्दू कहते हैं। तो वो भी संस्कृत है, दरअसल वो संस्कारित है। और ये जो भाषा है, बाहर के लोग आए, जो शय लेके आए, जो षटकोण वाला शय लेके आए, गै लेके आए, या जो क्या बोलते हैं आधा रेल रेल लेके आए, बहुत सारी चीज़ें उसमें जोड़ के लेके आए, हलंत लेके आए, विसर्ग लेके आए। उन्होंने यहाँ की पाली के साथ मिलके जो संस्कार बनाए, संस्कृत भाषा बनाई, वो संस्कृत है। तो ये मॉडिफाइड लैंग्वेज दुनिया में लाखों करोड़ों होती हैं, यानी कि दुनिया में लाखों करोड़ों संस्कृत हैं। अगर कोई भाषा का ज्ञानी है तो वो जानता है कि दो भाषा या तीन भाषा जब मिलके मॉडिफाइड होती हैं, संस्कृत होती हैं, तो उसको संस्कृत कहते हैं। तो इसलिए मेरा तो सिर्फ इतना ही है इसमें कि भाई बाबा साहब Ambedkar को इसमें क्यों खामखा, क्यों खामखा। हो सकता है कि कोई फ्यूचर का उद्देश्य रहा हो, कोई फ्यूचर का प्लान रहा हो, जिस प्लान के तहत में ऐसा लगता हो कि संस्कृत को बाबा साहब के नाम से प्रमोट करेंगे। बड़ा नाम है बाबा साहब का पूरी दुनिया में, भारत में ऐसा कोई नाम नहीं है जो बाबा साहब Ambedkar से बड़ा हो। इसलिए क्या होता है, कई बार किसी बड़े आदमी का नाम ले दो तो उसके साथ साथ जो चीज़ें होती हैं वो भी मशहूर हो जाती हैं। जैसे बाबा साहब Ambedkar साथ में जिन लोगों के फ़ोटो खींचे हुए थे, वो बड़े बड़े फोटो लगा के कहते हैं हमने बाबा साहब का देखो हमारे साथ फ़ोटो है। एक मीटिंग में तो मैंने एक आदमी को डांटा भी था, उसने कहा, आधा घंटा खा गया मीटिंग का, और उसने कहा कि मैंने बाबा साहब को देखा। अरे बाबा साहब को देखना कोई उपलब्धि थोड़ी है। हमने अगर बाबा साहब को नहीं देखा तो क्या इसका मतलब कि हम बेकार के आदमी हो गए, आप अच्छे आदमी हो गए? तो ये चीज़ें चलती रहती हैं। अब बाबा साहब का नाम लेके अभी बहुत सारी चीज़ें आएंगी। बड़े सारे जो लोग हैं जिनका नाम कहीं नहीं होता, जिनका काम कहीं नहीं होता, वो बाबा साहब का नाम ले लेके, बाबा साहब का साहित्य बहुत बड़ा है, बाबा साहब राजनीतिक आदमी हैं, धार्मिक आदमी हैं, बाबा साहब हर तरह के आदमी हैं, तो कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ निकाल के बार बार बोला जाएगा। इसलिए मेरा इसमें कोई टिप्पणी विप्पणी बनती नहीं है और मैं कोई टिप्पणी करना भी चाहता नहीं है। उनकी रिक्वेस्ट थी तो मैंने एक वीडियो बना दिया। बाकी भाई आप जानो, आपका काम जानो, ये फालतू की बातों में बहस करने के लिए मेरे पास तो समय है नहीं। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi buddham saranam gacchami.
Dutiyampi buddham saranam gacchami.
Dutiyampi dhammam saranam gacchami.